कि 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 हलो वेल्कम एवर्वन दिस एजैसन इंस्टिट्यूट माइम इस एफ ला तुड़ी अर्टिक फिल्ड लाइन्स और विल डिस्कॉस अबॉट इस पहले हम लोगों ने डिस्कॉस जू किया था वह एलेक्टिक फिल्ड लाइन्स कंटिन्यूस चाज दिस्ट्रिबिशन मा expensive के जरी हैं कि से इलेक्टिक फिल्ड निकालते हैं आज हम लोगे सा एक एक्लिक फिल्ड लाइन्स के बारे में में कि इलेक्टिक फिल्ड लायंस क्या है कि हमें तोबारे यह सा कहते हैं यह सारा बात तो चलिए स्टार्ट करते हैं एक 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 नजर नहीं आता लेकिन वह अजर लेक्टिक फिल्ड लाइन जो होता है वो इमेजिनेरी लाइन होता है इलेक्टिक फिल्ड जो रीजन पर है उसको हम लोग ग्राफिकली रिप्रेजेंट करते हैं बॉइंग के जरहें वह कर्द के पौं में भी हो सकता है तो उसे हम लोग कहते हैं इलेक्टिक फॉर्स यानि लाइन्स ओफ एलेक्टिक फॉर्स भी कह सकते हैं यह होता है इमेजिनेरी होता ये बात रहात है आपको अप क्योंकि वो नजर नहीं आता उसको imagine करके draw किया जाता और इस concept को देने वाले के scientist का नाम क्या था फेरेडे था तो अब दिए electric field lines के properties को हम समझेंगे जो बहुत ही important है और बहुत ही important इस वज़े से क्योंकि इस पर questions वगरा भी आता है वगरा में पूछा जाता है सवाल तो पहला property हम लोग समझते हैं कि electric field lines के पहला property है क्या चीज़ तो first property यह है कि electric field lines जो होता है electric field lines स्टार्ट उटता है positive charge से और खतम होता है negative charge पर यह बात याद रखना यानि कि अगर एक positive charge है और एक क्या है negative charge है तो electric field lines अगर हमें देखाना होगा तो electric field lines के इस direction में हम देखाएंगे positive से start हुआ यह निकल रहा है positive से और खतम कहा हो रहा है negative पर तो यह बात समझ में आई यह चीज़ अगर if there is a single charge अगर single charge हो रहा था या positive या negative तो positive से start होते हुए नजर आएगा और वह infinity पर को एक negative charge होगा जहा positive charge पर जो electric field lines आरा है कहीं पर infinite Milkड फर कोइक positive charge होगा मतलब ज्यार इसको समझ को डियाग्राम से किसे एक positive charge टेक यह positive charge है अब यह positive charge है तो positive charge में जो electric field lines का जो इलेक्टिक field lines जो शोर करेगा graphically representation इस t jakiś होगा और उस से start हो रहा है कि ये क्या हो रहा है start हो रहा है ये start हो रहा है बाहर जा रहा है जा रहा है कहीं पर चार ये जा रहा है ये क्या हो रहा है निकल रहा है ठीक है एक पॉइंट से क्या हो रहा है यह निकल रहा है जब यह निकल रहा है यहां पर इस पॉइंट पर कि एक मिनट इस पॉइंट से यह क्या हो रहा है निकलते वे नज़र आ रहा है अब दिक इक इन्फिनाइट पर हो सकता है कहीं इन्फिनाइट पर माली जी यहां से यह infinite पर यहां पर infinite पर कोई negative charge होगा जो क्या हो रहा है यह जा करके negative में मिल रहा है यह चीज़ है तो यह होता है क्या चीज़? यह होता है Radially Oddward इसे हम लोग क्या कहेंगे? Radially Oddward Radially Oddward होई है यह चीज़ किलियर यह बात अब दूसरी बात यहां पर यह देखिये अगर charge क्या हो feeds negative रह, अगर charge कैसे रहे negative charge रहे तो negative charge रहेगा तो उसमें electric field lines किस तरह के से शो होगा? electric field lines इस तरह के से शो गा यह हुआ यह क्या हुआ यह आ रहा है कहीं से electric field lines जो negative charge पर खितना हो यहा Am2 और करके यह electric field lines मिल रहा है तो यह क्या हुआ? Radially inward हुआ Radially inward या radially towards हम कह सकते हैं चार्ज के तरफ अब देखिए क्या यहां पर हो सकता है कहीं infinite पर positive चार्ज रहा होगा वहां से electric field lines आ रहा है और यह आ रहा है तो वह कहां पर अगर मिल रहा है किलियर यह बात, यह बात समझ में आगी अच्छी तरीके से, ठीक है, तो यह दो डाइरेक्शन याद रखना कि पॉजिटिव से निगेटिव की तरफ जाता है, यह पॉजिटिव से निकलेगा, खतम कहा होगा, मिलेगा कहा पर, निगेटिव पर आकर मिलेगा, अब दूसरा अगर हम दो चार्ज लेते हैं, डाइपुल समझ में आता है, अगर हम दे लिधा खेटिव की तरह से हमें आगेटिव के और लोग्या ऐसे, यह पॉजिटिव की तरह से है कि यह थ prickे प्र खेटिव द्स्तिक, एक एक निगेटिव, जो आफ यह यह सब लहार रहा है, घ का डिरेक्शन इस तरीके से होगा यह स्टार्ट हो रहा है खत्म का हो रहा है निगेटीब पर फिर यह इधर आ रहा है पिर यह इधर आ रहा है इस तरीके से यह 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 इलेक्टिक फाल इधर एलेक्टिक फिल्लाइन जो है वह किदर इस तरफ जाएगा इधर आएगा इस तर तरफ होगा कि इस तरफ होगा इस तरफ जा रहा होगा बाहर इससे ऑठ हो रहा होगा कि लिए बात अगर यह इस तरीके से हम फिगर बनाएं कि यह बात यह समझाने की समझा समझाया जा रहा है यहां पर यह बात कि यही लाइन है यहां पर हमने खाली छोड़ दिये यही लाइन मिल रहा है फिर इस तरीके से मिल रहा है इस तरीके से मिल रहा है इस तरीके से यह मिल रहा है इस तरीके से किलियर यह बात आसमझ में आ रहा है यह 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 हमारा हुआ electric field lines dipole में इस तरीके से हम लोग show करते हैं यह चीज अधा हमारा electric field line कि कि अगर हम इस तरीके से देए electric field line कि यह से आएगा उसे आएगा इसे आएगा इस तरीके अएगा यह चीज़ तो यह खतम हो रहा है और यह निकल रहा है यह इधर जाएगा यह बाहर जा रहा होगा यह चिस के लिए रहे बात तो यह हुआ डाइपोल यानि इक्वल चाइए अब इक्वल मैंगिशूड का लेकिन नेचर अपोजिट होगा पॉजिटिव और नेगेटिव अब अगर ने गौः कि करना है कि पॉजिटिव चार्ज से जो एलेक्टिक फट लाइन जाएगा बाहर की तरफ बाहर की तरफ इलियर रहा है यह इस तरह के इसे बनाएंगे लेक्टिक फ लाइन इस दिए ने जाएगा यह यहां चलागी है इस तरीके से इस तरीके से इस तरीके से जाएगा अब तो यह इधर जाएगा और यहां से आएगा इधर जाएगा क्योंकि दोनों पॉजिटिव है यहां से आएगा इस तरफ जाएगा यहां से इस तरफ जाएगा दोनों मिलेगा नहीं क्यों नहीं मिले धारेगा मिन लेंगा कारण क्या हुआ कि ये और को कि यह ड़ों जरी करेंगा रिपल्सने अगर यहां से निकलेगा तो इस डारेक्शन में जाएगा यहां से निकलेगा तो इस डारेक्शन में जाएगा यहां से निकलेगा तो इस डारेक्शन में जाएगा बीच में यह नहीं मिलेगा आकर के किलियर यह बात यह समझ में आगिया तो ये दो opposite charge था, ये दो same, यानि ये opposite nature का था और ये same nature का था, ये unlike charges और ये like charges, तो like charges में क्या होता है, मिलता line नहीं है, क्योंकि दोनो repulsive force पैदा करता है, तो जिसके ऐसे electric field क्या होता, फैलता electric field lines, ये मिलेगा नहीं आ करके, मिलेगा नहीं ये दुर चला जाएगा, clear ये बा कोई भी electric field lines अगर रहता है, उस पर अगर हम एक point लेते हैं, और उस point से अगर हम tangent ड्रा करते हैं, तो वह हमें क्या देखाता है, वह हमें electric field intensity का direction बताता है, यानि जो electric field intensity उसका direction बताता है, मतलब क्या, इसको समझना है, जैसे ये, ये है electric field lines, ये बात समझ मा रहा है, और पॉ अब इस जगापे हमने tangent ड्रा किया. टानजिन ड्रा हुआ है. तो यह क्या शो किया? यह शो किया electric field. यहनी net electric field का. याद रखने हैं यह बात. Net electric field का जो intensity है, उसके direction को शो कर रहा है यह बात. Clear यह बात? समझ में आ रहा है यह बात? एक और अगर हम इस तरीके से line ले यह हुआ आपका electric field line electric field line और माल लेज़े यहाँ पर हम यहाँ पर show कर रहे हैं इधर इस तरफ show कर रहे हैं इस तरफ जब हम एक point लिया और यहाँ पर tangent ड्रा करेंगे तो यह जाएगा electric field intensity का direction होगा यह अगर हम इस जगा पर point लेंगे इस जगा पर तो यह होगा हमारा electric field intensity का direction तो याद रखने यह important property है कि कोई भी tangent अगर electric line of force पर यहनि electric field पर electric field line पर अगर कोई भी point से tangent ड्रा करेंगे तो वो electric field के intensity के direction को बताता है के लिए यह बात ठीक अब आईए अगर यह चोथा point याद रखिएगा चोथा point आपका यह है कि दो electric field lines never cross each other दो electric field lines तो electric field lines जो है वो कभी भी two electric field lines never cross each other कभी भी two electric field lines cross नहीं करता करेगा नहीं होगा क्यों नहीं होगा reason यहाँ पर लिखावा अगर हो जाता है question आता है exam board examination में why two electric field lines never cross each other जिसका reason क्या है अगर if two electric field lines cross each other तो वो जो crossing point यहाँ पर आएगा तो वहाँ पर जो electric field intensity का जो direction हम निकालेंगे electric field का जो direction निकलेगा हमारा वो graphically impossible होगा क्योंकि दो direction निकलेगा किस तरीके से समझी यह बात जैसे यह है यह एक electric field हुआ ठेक और यह एक electric field हुआ ठेक है अब यहाँ पर electric field है अब यहाँ पर क्या हो रहा है कि इस point पर इस point पर इस point पर दो electric field lines ने दो cross किया इस point पर अगर हम tangent ड्राग करेंगे तो जब यह line लेंगे यह वाला line यह curve line लेंगे जब हम तो इसमें tangent इस direction में जाएगा यह हुआ direction electric field net electric field का direction यह हुआ अब जब यह line लेंगे हम यह वाला line लेंगे तो इसमें tangent जाएगा इस तरफ तो यह हुआ electric field का direction अब दो एक दो नेट एलेक्टिक फिल्ड का डारेक्शन तो हो नहीं सकता पॉसिबल है नहीं यह चिस ग्राफिकल है क्योंकि हम नेट एलेक्टिक फिल्ड का डारेक्शन एक ही होगा सिंगल होगा तो यह पॉसिबल नहीं है इसलिए कभी भी एलेक्टिक फिल्ड लाइन्स लेगा नेट एलेक्टिक फिल्ड का जो ग्राफिक लिख्या है इंपॉसिबल ऐसा हो नहीं सकता कि अवाग, समझ में आगी है यह पॉइंट, ठीक, अब नेक्स पॉइंट देखिए, हुआ है नेक्स प्रोपरटीज इस अलेक्टिक फृल ऌरे हैं कि क्या है में सितना जादा इलेक्टिक ृलाइंस chamado प्रोपरटीज 272 पोना इस पेडिर नहीं होगा स्थानभजक मतलब यह है किDonia example से समझे, dancer होना चाहिए, electric lines of force, मतलब electric field जो होना चाहिए, electric field lines जो होना चाहिए, वो बहुत जादा होना चाहिए, किस तरीके से समझेगा, जैसे अगर हम क्या है, यह हम electric field lines का, example बता रहे हैं आपको, यह हो गया, ठेक, अब एग, देखिए, क्या है, यहाँ पर आपको क्या नजर आ रहा है, crowded नजर आ रहा है, टेंसर है, electric field lines, electric lines of force भी कह सकते हैं, यहाँ पर क्या नजर आ रहा है, टेंसर नजर नहीं आ रहा है, तो यह electric field अगर इसको हम E1 मानते हैं, और इसे E2 माना, तो बताए, stronger electric field किसका होगा, इसका होगा या इसका होगा, stronger electric field इसका होगा, क्यों, क्योंकि electric lines of force, यहाँ पर denser है, बहुत ज़ादा, इतना ही सा जगा में, बहुत जादा lines आ रहा है, number of electric lines बहुत ज़ादा है, लेकिन इसमें क्या काम है, कम होने का कारण क्या है यह कारण है यह ऐलेक्टिक फिल्ड जो है इन्वर्सली प्रोपोजौनल होता है अगर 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 मिवशच जटना जादा हो और इलेक्टिक फिल्ड लाइन्स का उतना इलेक्टिक फिल्ड कम होगा इस पेस जितना कम होगा उतना ही जादा इलेक्टिक फिल्ड होगा देखिए इसमें स्पेस देखिए कितना कम है कम है इसमें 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 स्पेस कितना जादा है तो क्या होगा इलेक्टिक फिल्ड व कम होने का करन गया इसके space कम है तो इसलिए lines of forces जो है वो जादा है बहुत जादा है electric field lines of force जो है वो जादा है यहाँ पर space जादा होने की वज़े से line of forces जो है वो कम हो गया तो यहाँ पर denser जो हुआ electric field lines को वो कमी है और यहाँ पर जादा है यहाँ पर crowded है, यहाँ पर crowd नहीं है, तो यह electric field जादा होगा और यह electric field कम होगा, clear यह बात, अब इसे हम इस दो questions को समझेंगे अच्छी तरीके से, देखें, यह question है आपका पहला, पहला question आपका यह है, कि यह question बना हुआ, figure दिया हुआ, electric field line को show कर रहा है, और point दिया हुआ, point A, point B, point C, कह रहा है कि इन आप्शन में बताएगे कि कौन सो सही है, अब दिया, इस point पर, इस point पर, इस point पर आईए, मतलब electric field A हुआ, electric field B हुआ, और electric field C हुआ, at C, तो electric field at A देखें, क्या है, space देखें, यहाँ से यहाँ से यहाँ तक का space, electric field B के जगा पर देखें, यहाँ स से यहाँ तक का space, यहाँ से यहाँ से यहाँ तक space, तो electric field at A, electric field at C, दोनों से मेना, एकदम सेम डिस्टेंस है, एक्यू डिस्टेंस है, तो एक्यू डिस्टेंस होने की वज़ासे, lines, एक, दो, तीन, लाइन है, एक, दो, तीन, लाइन है, तो electric field A, electric field C, दोनों क्या होगा, ब होगा वो लेस होगा तो पता यह चला है कि electric field at point A and electric field point C क्या हुआ जादा हुआ किसके बने सबस्थ? electric field point at B, B at point B पर तो इसलिए electric field A or electric field C का magnitude है वो बराबर होगा क्योंकि same है same है यह चिस और यह बड़ा होगा किस से electric field B से stronger होगगा यह दोनों तो option number कुंसा हो गया ये तो होगा नहीं ये भी नहीं होगा ये होगा option number C आपका answer clear ये बात चलिए अब दुसरा सावाल देखते हैं इसी पर ये इस पर याद रखना है जतना space जादा electric field कम जतना space कम electric field उतना जादा आई ये question अब दुसरा question figure shows दिया होगा electric field lines electric field show कर रहा है line spacing parallel है ये parallel line दिया हुआ है to the page everywhere हर जगा if the magnitude of electric field at A, A के जगा पर ये point A है ठीक है इस point A के जगा पर electric field जो है वो 40 newton per curriculum है magnitude of field at B, B के जगा पर देखें जाना बी के जगा पर क्या होगा इस point पर electric field क्या होगा अब जरुक और की जिए आप्वाइंट पर क्या है distance दिया हुआ एक्स दिया हुआ PAT B पर जो दो electric field lines का distance क्या दिया हुआ य दिया हुआ य किसके बराबर है तो ए जब दिया हुआ हूआ है 40 तो मतलब दूगना हो रहा है तो जब इस्टेंस बढ़ने की वज़ासे तो इलेक्ट्रिक पिल्ड जो होता है वह क्या होता है घर जाता है तो यहाँ पर 2 एकसे तो एक 40 newton पर कुलम दिया होगा है तो बीकर पर क्या होगा 20 पर कुलम समझ सकते हैं आप देखें किस से समझेगा एलेक्टिक फिल्ड पॉइंट ए थाँ पॉइंट ऑफ इक टेकर फिल्ड सब्सक्राइब सब्सक्राइब कि एक सब्सक्राइब point a clear बास समझ में आया space at point b जो होगा वो क्या space दिया होगा कितना space y दिया होगा space at point a यहाँ b और a के हो लिए क्यों लिए क्यों क्यों universally होता है y by क्या हो गया x y का value kitना है 2x y का value 2x दिया होगा है तो यह से मल्टिप्लाइ हो जाएगा इससे क्या हो जाएगा एवी बराबर हम लिखेंगे एए बाई-टु तो यह गाल होगया चालिस चालिस दिया हुआ है चालिस न्यूटन पर गुलम बाइटू कैंसिल हो गया कितना है ट्वैंटी न्यूटन पर गुलम अप्शन नमबर से हमारा क्लियर यह समझ में आगे अच्छे तरीके से यह दो कोश्चन्स यह बहुत इंपॉर्टेंट कंस्रिप्ट था क्लियर यह बात चलिए अब जिस्तोरा कंस्रिप्ट देखते हैं लोग इसे इस नोट्स को आप चाहें तो उतार लें वीडियो पॉस्ट करके से उतार लें इसको क्लियर आईए देखिए जिस्ता कंस्रिप्ट दिया हुआ है नंबर ओफ एलेक्टिक फिल्लाइंस पासिंग पर यूनिट एरिया के हिसाब से अब इसको यह बात समझ में आना चाहिए बात यसे हम क्या है कि एरिया दियावा दो एरिया दियावा एक बड़ा एरिया दियावा और एक छोटा एरिया दियावा एक और इससे एलेक्टिक फिल्लाइं गया कि इस तरीके से एलेक्टिक फिल्ड लाइन गया अब देखिए हम जान रहे हैं कि इसे माल लेते हैं हम इवन और इसे माल लेते हैं इटू किलियर अगर इवन बाई इटू अगर हमें अगर फाइंड करना होगा तो इवन बाई इटू क्या होगा इवन हो जागा इटीड़ वाई एटू क्या हो जागा एंटू बाई एटू किलियर अब देखिए यहां पर इवन बाई इटू और इंटू का वैल्व बराबर है नंबर ऑफ एलेक्टिक फिल्ड लाइन्स जो है वो equal है, यानि N1 is equal to N2, कितना है, 4 है, 1, 2, 3, 4, clear, area क्या है, area हो गया A1 और यह क्या हो गया, area A2, area बड़ा है, तो अब यह दोनों बराबर है, तो यह दोनों cancel हो जाएगा, तो क्या आ जाएगा, E1 by E2 is equal to A2 by A1, यह आएगा न हमारा, यह बात, clear यह बात, यह बात समझ में मतलब क्या हुआ, कि field line, electric field intensity जो होता है, वो number of electric fields per unit area है, यह यह बाइ, जतना area होगा, उतना electric field कम होगा, जतना कब area होगा, उतना ही जादा electric field होगा, clear यह बात, समझ में IHS, और वो line पर भी depend करेगा, number of lines पर भी, ठीक है यह पॉइंट समझ में आगिया अब आते हम next point के तरफ point number seven point number seven यह कहता है कि electric field lines are proportional to charge यानि number of electric field lines जो है electric field lines वो directly proportional होता है charge के वो क्या होता है directly proportional होता है charge के इस बात को आपको समझना है अच्छे तरीके से जैसे कि मैं लीजिए दो charge दिया हुए है ठीक है और Q2 दिया हुआ है अब इसमें हम यह पॉजिटीव और निगेटिव चार्ज है यह हुआ इस तरीके से कि फिल्ल लाइन्स हम शो कर रहे हैं यह पॉजिटीव ले लिया यह निगेटिव ले लिया इसे पता चल रहा है यह चिस निगेटिव में क्या होगा मिलेगा कि इसको इस तरीके से बना देता है कि इसको इस तरीके से बना देता है टाका है बन जारा है अब देखिए कहेगा क्यूएन बाई क्यूटू क्यूएन बाई क्यूटू का रेशियो फाइंड किजिए क्या होगा क्यूएन पर देखिए नंबर ओफ लाइन्स कितना निकल रहा है एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नौ, दस दस हो गया अब आएए इधर इस क्यूटू पर कितना नंबर ओफ लाइन्स मिल रहा है आकर के एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ आठ मिल रहा है क्यलियर अब ये 5 होगी और ये 4 होगी है कितना होगी है 5 x 4 5 ratio, 4 Q1 x Q2 का क्या ratio होगा 4 होगा तो मतलब अब अब ओफ अलेक्टिक फिल्ड लाइन्स जो होगा वो क्या होगा अबब अलेक्टिक फिल्ड लाइन्स जो होगा वो directly proportional होता है चार्ज के यानि चार्ज पर जितना number of electric field lines होगा, उतना हम लिख देंगे, इस चार्ज पर कितना था, 10 था, 10 लिख दिया, इस चार्ज पर कितना नजर आ रहा है, 8 था, 8 लिख दिया, अब ये दुनों का ratio बोला तो 5 by 4 हो गया, के लिए ये बात समझ में आगिया, ठेक, अब आईए, दे वो parallel होगा, ठेक है, parallel line होगा, अब दुसरा जो distance होगा, दो lines के बीच का, वो fixed होगा, same होगा, D, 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 ठीक, ये कहला आएगा, uniform electric field, ये जो lines होगा, वो क्या होगा, uniform electric field, अब अगर कहा जाए, क्या ये uniform electric field होगा, तो इसका जवाब होगा, नहीं, क्यों नहीं होगा, क्योंकि इसका distance जो ये दुनों के बीच का, वो same नहीं, जैसे माल लिजिए, इसको E1 माल लेते हैं, E2 माल लेते हैं, अब अगर माल लिजिए, ये बात याद रखना है, electric field जो तो वो conservative force होता है, conservative होता है, यानि work done अगर हम निकाले, यहाँ से हम ले ले ए, ये बी, ये ए, और ये क्या लिए, बी, तो work done क्या होना चाहिए, यहाँ से जब आएंगे तो यहाँ पर work done zero होगा, तो work done जब zero होना चाहिए, तो देखें किस तरीके से क्या, यह work done zero हो रहा है, अगर हम निकालेंगे, यहाँ पर माल लिजिए चार्ज है, तो charge का क्या होता है, Q into E, force बराबर, charge पर जो force लगता है, clear, तो work done हम निकाल ले, तो इस direction में जा रहे पोजिटिव रहे तो force into displacement, QE into A QE1, अब यहाँ आए, यह और यह perpendicular है, तो perpendicular है, तो zero हो जाएगा work done, अब इदर जाएंगे, इस direction में, तो इस direction में जब जाएंगे, तो क्या हुआ, minus QE2 into A, अब तो क्या यह work done जो है, वह zero होगा, क्योंकि E1 और E2 का जो मामला है, वह दोनों अलग है, same नहीं है, तो एक बात याद रखना है, कि closed figure जो बनता है, closed figure जो electric field का अभी यह point को में बताएंगे, वह electric field कभी भी closed figure नहीं बनाएगा, closed loop नहीं बनाएगा, तो uniform electric field का पहचान इस वज़े से है, यह parallel और Eq-spaced इस वज़े से होता है, अगर parallel हो, लेकिन Eq-spaced नहीं हो, तो यह uniform electric field नहीं हो अब यह point, electric field lines do not form any closed loop, क्या है कहा जाएंगे, कि यह electric field को शो करेगा, electric field को शो करेगा, अब ज़रा से यह बताएंगे, कि माली जी इस point P पर हमें कोई charge consider करें, positive charge consider किया, जब positive charge consider किया हमने, तो ज़रा बताएंगे, किया positive charge पर से तो electric field lines निकला लेकिन, क्या आगर कि फिर positive पर मिलेगा, क्या यह possible है, यह possible है, अगर negative consider करते हम, तो यह तो आगर कि मिलगा Ồánh नेगेटीव पर, लेकिन क्या यह negative से निकलेगा, तो क्या यह possible है, possible है, तो इस हिसाब से possible है, तो electric field lines जो है, वो किसी तरीकρι का क्लोजड फीगर नहीं बनाएगा जहां पर भी आपको लिके है ये एक्जाम कोश्चन दे और इस तरीके से डारेक्शन शो किया रहे और बताए कि क्या ये इलेक्टिक फिल्ड लाइन्स है ये शो कर रहे इलेक्टिक फिल्ड लाइन्स को तो इसका जवाब होगा नो क्योंकि ये क्लोज लूप नहीं बनाता और इसका रिजन होता है क्योंकि ये कंजर्वेटिव नेचर का होता है इलेक्टिक फिल्ड किसका नेचर होता है कंजर्वेटिव नेचर का होता है के लिए यह बात वर्ग देन इसका जीरो नहीं हो रहा था इससे पहले अभी हमने बताया था आपको अब आईए तेन नंबर तेन नंबर आपको यह समझना है कि positive charge kept at a point field से force in a direction along tangent to the field lines however it is not necessary that a charge will follow one particular lines of field it released from rest मतब क्या है कि अगर यह positive charge है और यह एक negative charge है यह electric field lines यह क्या है यह electric field lines है यह electric field lines है तो यह electric field lines जो शो कर रहा है यह आपर पॉजिटिव और निगिटिव का तो अगर यह charge particle को माली जीए यहाँ पर क्यू नाट को charge particles को रखा गिया क्यू नाट को charge particles को रखा गिया positive charge ki up to a point a field से force यह force feel करेगा यह अपने उपर क्या force करेगा force will करेगा यह इसको अपनी तरफ खीचेगा और यह क्या करेगा धक्का देगा इसको इसको दुर भेजेगा तो यह हो भी सकता है कि यह इस line पर ट्रेवल करे यह भी हो सकता और यह नहीं भी हो सकता अट लेजे कि जो चानि हड़ जो नहीं है कि चार्ज जो है वो फोलो करेंगे एक । फिल्ड को और शूझ फॉल्ड को इक खास शूझ को फोलो करें अगर उसको रिस्ट से छोड़ दिया जा E कर दिया जाए रिलीस कर दिया ये फोर्स फील करेगा लेकिन हम मोशन फील जार्ज को यह कोई जरूरी नहीं है कि वह एक पार्टिकुलर लाइन को फोलो करे उस पर चले क्लियर यह बात अब आएए यह बात याद रखना line of force end और start normally, normally का मतलब क्या होता perpendicularly at a surface of a conductor, माल लिज़े एक conductor है एक conductor है, positive है positive है एक और एक conductor है negative charge है negative है तो इसमें जो electric free line show होगा वो normally होगा, positive से negative के तरफ जाता है positive से negative के तरफ यह perpendicularly हो रहा ना 90 degree perpendicularly हो रहा यह बात समझ महारा perpendicularly हो रहा 90 degree, electric field lines perpendicularly हो गया 90 degree, तो याद रखेगा यह कि जो electric field lines होता है वो start होगा और खतम होगा तो start कहां से होगा, start positive से होता है खतम, negative पर होता है और वो normally होगा, किसी भी conductor कोई भी conductor के surface पर वो normally होगा normally यानि perpendicularly लाई करेगा किसी भी conductor के surface पर यह बात याद रखना है इस तरीके का figure बनेगा यह figure important है आगे जो derivation वगरा आएगा तो उसमें use होगा इस तरीके का दूसरी बात यह है कि electric field lines जो है electric field conductor के अंदर electric field कितना होता है तो zero होता है इसका जवाब याद रखिएगा क्यों होता है electric field इसमाली जी conductor हमने लिया अब इसमें electric field जो आया वो यह इस तरीके से तो आया और यहाँ आकर के इस तरीके से चलाईए है यह चलाईए electric field लाइन जा रहा है यह external electric field है अब यहाँ पर माली जीए minus है minus minus charge है positive charge है अब इसके जरीए भी electric field लाइन बनेगा इसके जरीए भी electric field लाइन बना अब क्या हुआ कि बाहर और अंदर के electric field दोने एक दूसरे को क्या करते है कैंसिल करते है तो इसलिए अंदर जो electric field होगा conductor के अंदर जो electric field होगा अंदर वो क्या हो जाएगा zero हो जाएगा conductor के अंदर electric field का जो value होगा और वो क्या हो जाएगा, जिरो हो जाएगा, यह बात आपको याद रहना चाहिए, ठीक है, क्यों होगा यह बता है कि number of electric field lines are present inside a material of conductor, because the electric field inside conductor is zero, तो electric field जो होगा, वो क्या हो जाएगा, जिरो, कैसे होगा, यह बाहर का electric field है, अगर माल लीजिए, यह बाहर का electric field है, और यह बाह और अंदर के दोनों cancel होगा, कि अंदर के electric field क्या बचेगा, जिरो हो जाएगा, तो यह होगी electric field lines का concept, आप इसके notes को बना लें, और इससे जो सवाल है, objective type का question, इसको बनाएं घर पर, thank you for watching this video.